क्या crypto india में लीगल है या फिर बस आपको शोर शराबे में कंफ्यूज किया जा रहा है? इस वीडियो में मैं crypto की लीगैलिटी का रियल स्टोरी ब्रेक करने वाला हूं और अगर आप अंत तक बने रहोगे तो मैं आपको 30% फ्लैट crypto tax को कैसे बचाना है उस लूप होल के बारे में भी बताने वाला हूं। सो व्हाट्स अप गाइस, मैं हूं सिद्धांत, आप देख रहे हैं Trading With Sidhant. Let's get started with the video. देखिए, सच तो यह है कि crypto इलीगल नहीं है, लेकिन लीगल टेंडर भी नहीं है। ये एक ऐसे ग्रे जोन में है जहां पे हर आम इंसान जो crypto में ट्रेड करता है वो सोचता है कि कहीं मैं लॉ तो ब्रेक नहीं कर रहा हूं। इतने सारे हेडलाइंस, इतना सारे हाइप के बावजूद हमारे इंडियन गवर्नमेंट ने अभी तक लॉ को क्लियरली डिफाइन नहीं किया है। उन्होंने अपना स्टांस अभी तक क्लियर नहीं किया है। But what if I told you that is a very smart way to navigate this confusion without breaking the law? 2022 में इंडियन गवर्नमेंट ने एक रेगुलेशन पास किया, जो भी crypto प्रॉफिट्स आपके होंगे उस पे आपको फ्लैट 30% टैक्स देना पड़ेगा। इतना ही नहीं, अगर आपने लॉस कर लिया तो ये 30% टैक्स उसमें ऑफसेट नहीं होगा। साथ ही साथ हर crypto एसेट के सेल पे आपको 1% टीडीएस भी कटवाना पड़ेगा। नाउ पहली बात तो ये कि इंडिया में अगर किसी भी और चीज में आपने लॉस कर लिया वो किसी भी और सेगमेंट के प्रॉफिट से ऑफसेट हो सकता है। मान लो आपने स्टॉक ट्रेडिंग में लॉस कर दिया, तो अगर आपके रियल एस्टेट में भी प्रॉफिट्स हैं तो उस प्रॉफिट और लॉस को आप ऑफसेट कर सकते हो। लेकिन ये चीज crypto में उन्होंने कंप्लीटली बैन कर दिया। Crypto में जो भी प्रॉफिट होगा आपको 30% टैक्स उस पर भरना ही पड़ेगा। आप यहां पे देख सकते हो, any virtual digital asset that you sell like NFT, ठीक है, उस पे आपको 30% tax on income from the transfer of VDA is now applicable, which tax shall be in addition to the income tax payable on all other income of the assessee. Apart from the cost of acquisition of VDA, no other deduction is permissible. Even losses incurred in such trade cannot be set off against this taxable income. But here's an interesting fact. सारे प्लेटफॉर्म्स पे crypto ट्रेड करने पे ये 30% टैक्स नहीं लगता है। Platforms like Delta Exchange India आपको crypto यूएसडी में ट्रेड करवा रहा है इंस्टेड ऑफ यूएसडीटी। ये एक तरीके से लूप होल का यूज करते हैं। अब ये कैसे करते हैं उसके बारे में हम आगे बात करेंगे। अब बात तो ये है कि अगर आपने प्रॉफिट कर लिया तो 30% टैक्स तो गवर्नमेंट कह रही है वो आपसे लेंगे, लेकिन अगर आपने लॉस कर लिया तो उसका कोई जुर्माना नहीं भरेगा। ये बेसिकली आपको कह रहे हैं कि crypto मत करिए, हम इलीगल तो नहीं करेंगे बट मत करिए, अगर कर रहे हैं तो हम 30% टैक्स लेंगे। ये क्या बात हुई भला? चिट भी मेरी और पट भी मेरी, that is what Indian government is trying to say when it comes to crypto regulations. तो इलेक्ट्रिसिटी बिल्स हो गया या ट्रेडिंग फीस हो गया, इन सबको भूल जाइए, आप किसी भी चीज से रेगुलर crypto ट्रेडिंग में इसको ऑफसेट नहीं कर सकते हैं। बट यहां तक कहीं भी गवर्नमेंट ने नहीं बोला है कि crypto इलीगल है।
Crypto को लीगल स्टेटस दिया गया है, इलीगल टेंडर माना गया है और टैक्स भी किया गया है। कितना कंफ्यूजन है भला। अब यहाँ पे बात आ जाती है crypto में ट्रेड लोग करते कैसे हैं। नाउ काफी सारे प्लेटफॉर्म्स आपको डायरेक्टली आईएनआर डिपॉजिट और विड्रॉल अलाउ करते हैं, जैसे Delta Exchange इंडिया, जैसे कॉइन डीसीएक्स और कुछ और इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स भी हैं। लेकिन बहुत सारे बैंक्स इसके फेवर में नहीं है। जैसे ही आपके अकाउंट में कोई ट्रांजैक्शन डिटेक्ट हो गया जो कि crypto से रिलेटेड है, वो अपने आप ही आपके अकाउंट को फ्रीज कर दे रहे हैं। Now this comes with its own risks. अब इससे बचने के लिए पी टू पी यानी पीयर टू पीयर का कॉन्सेप्ट आया है, लेकिन वो भी अपने आप में एक रिस्की बेट है, बिकॉज पीयर टू पीयर का मतलब होता है मैं यहाँ पे हूं, मेरे पास आई एन आर है, मेरे पास रुपीज है और आप वहां पे हो, आपके पास यू एस डी टी है या फिर crypto है, मैं आपको रुपीज भेजूंगा और आप crypto ट्रांसफर कर दोगे। नाउ अगेन इसमें इलीगल कुछ भी नहीं है, गवर्नमेंट ने इस पे कुछ भी इलीगल स्टांस नहीं बताया है, but at the same time इस तरह के ट्रांजैक्शंस करने पे भी काफी लोगों के अकाउंट फ्रीज हो गए हैं। और ये सब हुआ है despite Supreme Court of India's ruling. Supreme Court of India overturns the RBI banking ban, allowing banks to provide services to cryptocurrency traders and exchanges again. This decision rejuvenates the cryptocurrency market in India. आप चाहो तो ये वाला, अ, Supreme Court की रूलिंग आप चेकआउट कर सकते हैं। This is basically by Supreme Court. Complete link मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप ये जजमेंट पढ़ सकते हो। तो Supreme Court कहती है कि banks are supposed to allow you to trade in cryptocurrency या फिर cryptocurrency ट्रांजैक्शंस को अलाउ करना चाहिए, बिकॉज पूरा भारत सरकार कह रही है कि आप इसमें लीगली काम कर सकते हो। लेकिन अब बात आ जाती है crypto फ्यूचर्स की। रेगुलर स्पॉट में बाइंग एंड सेलिंग तो एक बात है, दूसरी तरफ हमारे पास आ जाता है crypto फ्यूचर्स की ट्रेडिंग। अब crypto फ्यूचर्स अगेन एक ग्रे एरिया में आता है, इसके बारे में भी इंडियन गवर्नमेंट ने कोई क्लियर स्टैंस बाहर नहीं लिखा। कुछ प्लेटफॉर्म्स हैं जो कि कहते हैं ये तो वीडीए के अंडर ही नहीं आता है, तो आप वर्चुअल डिजिटल एसेट ट्रेड ही नहीं कर रहे हो, ये तो फ्यूचर्स ट्रेडिंग है। कोई और प्लेटफॉर्म कहता है कि this is basically a business income because of futures से पैसा कमा रहे हो, तो ये फ्लैट 30% टैक्स में कैसे आ गया? इसका क्लियर मतलब है कि खुद इंडियन गवर्नमेंट अभी भी चीजों को फिगर आउट कर रही है। बट यहीं पे आ जाते हैं platforms like Delta Exchange India. Number one, आप यहाँ पे crypto को यूएसडी पे ट्रेड कर रहे हो, बीटीसी यूएसडी। नंबर टू, आप डायरेक्टली आईएनआर में डिपॉजिट और आईएनआर विड्रॉल कर रहे हो। And number three, you are also trading futures. Now क्या इंडियन गवर्नमेंट ने इस पे कोई क्लियर कट टैक्स रेगुलेशन लगाया है? एब्सोल्युटली नॉट। लेकिन क्या ये इलीगल है? Again no. Delta Exchange India पे आप ट्रेड कर सकते हो, आईएनआर डिपॉजिट एंड विड्रॉल कर सकते हो। ये एक एफआई रजिस्टर्ड प्लेटफॉर्म है और यहाँ पे आपको फ्लैट 30% टैक्स नहीं लगेगा। You can also try platforms like Binance, like BingX, like CoinDCX, WazirX. खैर वजीर एक्स का इतना बड़ा जो हैक हो गया है, that brings up some risk, उसको आप थोड़ा अवॉइड करना चाहो तो वो आपके लिए बेटर रहेगा। लेकिन अगेन उन प्लेटफॉर्म्स पे डिपॉजिट एंड विड्रॉल के चैलेंजेस आ जाते हैं। आप डायरेक्टली डिपॉजिट विड्रॉल नहीं कर सकते हो।
और कर भी लिया सो बैंक फ्रीज होने के चांसेस आपके हो जाते हैं unless and until you do P to P safely. अब चलिए मान लेते हैं आपने सारा फ्रेमवर्क समझ लिया, अब आप crypto में ट्रेड करने के लिए रेडी हो, लेकिन फिर भी आपको crypto ट्रेड करने के लिए एक बहुत बढ़िया सी प्रॉफिटेबल स्ट्रैटेजी लगेगी। यही प्रॉफिटेबल स्ट्रैटेजी मैं अपने स्टूडेंट्स को अपने एडवांस crypto मास्टरी कोर्स में सिखा रहा हूं, जिसकी लिंक मैं नीचे पिन कर दूंगा। आप डेफिनेटली उसको चेकआउट करें। ये कुछ रिजल्ट्स के स्क्रीनशॉट्स मैं पोस्ट कर देता हूं। ये वाला सेटअप आज भी मार्केट में काम कर रहा है। तो अगर आप crypto फ्यूचर्स ट्रेडिंग करके अपने फ्यूचर को सिक्योर करना चाहते हैं और प्रॉफिटेबली ट्रेड करना चाहते हैं तो definitely crypto market mastery is the way to go. अगर फ्यूचर की बात की जाए तो 2021 में SEBI ने crypto currency and regulation of official digital currency bill को लॉन्च किया था, लेकिन अभी तक वो ऑफिशियल नहीं हुआ है। Now this points out some hope for us because SEBI देख जरूर रही है crypto करेंसी की तरफ, बट अभी तक क्लैरिटी नहीं है। उनका मानना है कि मल्टीपल रेगुलेटर्स होने चाहिए crypto पे ओवरसाइट करने के लिए। इंडिया एक फ्रेमवर्क पे काम जरूर कर रहा है, लेकिन जब तक वो आ नहीं जाता तब तक हम एक टाइट रोप पे ही चल रहे हैं। लेकिन इन्हीं तरह के रेगुलेशंस को ओवरकम करने के लिए और प्रॉपरली ट्रेड करने के लिए मेरा एडवांस crypto कोर्स है। ना दो और अमेजिंग चीजें हुई हैं। 2023 में India as the G twenty president उन्होंने crypto करेंसी के रेगुलेशंस के लिए कॉल किया है।
Laying the building blocks for a globally coordinated and comprehensive policy and regulatory framework for crypto assets. The global push for clearer policies on crypto assets has gained momentum under the Indian presidency, and a global consensus is emerging on the same. The presidency will support the IMF and the FSB, in, and FSB is also setting the contours of the regulatory framework for a globally coordinated approach to crypto assets. So the presidency, with the support of IMF and the FSB, is setting these contours. The IMF and FSB synthesis paper, about which I've spoken to the media earlier, including a roadmap. On that, I just want to give my observation. This synthesis paper delves into how the policy and regulatory frameworks developed by the IMF and the FSB, alongside the other standard-setting bodies, will fit together and interact with each other.
This means कि इंडियन गवर्नमेंट एक्टिवली crypto को रेगुलेट करने का सोच रही है। रेगुलेट करने का ये मतलब है कि वो अभी तक उसको इलीगल क्लासिफिकेशन नहीं दिया है। एक सिंपल एग्जांपल अगर मैं दूं आपको तो मैरी जेन एक सब्सटेंस है जिसको इंडियन गवर्नमेंट ने स्ट्रिक्टली बैन कर रखा है। नाउ इसके लिए भी काफी लोग अनबैन करने की बातें कर रहे हैं, but at the same time Indian government ने इस पे कोई स्टांस नहीं लिया। It's it is clearly illegal. वहीं पे crypto currency is in a grey area. इस ग्रे एरिया को नेविगेट करके ही हम काफी पैसे कमा सकते हैं।
Specially because Indian market से आप में से काफी लोग ज्यादा खुश नहीं हैं। Although I'm still pretty happy with the Indian market, but in case you are not, definitely you should get into the crypto market because this is going to be life changing. Because crypto एक ऐसा asset class है that can completely change the world's dynamic. The potential president of United States of America, Donald Trump, he has called for paying the United States loan with cryptocurrency, for building up reserve currency of Bitcoin. आप reserve currency build कर रहे हो with Bitcoin, that will add a lot of stability to Bitcoin's pricing. देश जो होते हैं बड़े-बड़े, वो अपने करेंसीज को किसी ना किसी चीज के थ्रू बैक करते हैं। Mostly it is gold, then there are bonds जो वो बेचते हैं जिससे वो अपने देश की स्ट्रेंथ सिक्योरिटी को स्ट्रॉन्ग करते हैं। अब वहां के लोग बिटकॉइन को भी एज अ बैकअप करेंसी लेने का सोच रहे हैं। दुबई में आप crypto करेंसी का यूज करके पेमेंट्स बाई एंड सेल कर सकते हो चीजों को। These are some major changes that are happening in the world and India being at the digital forefront, वो पीछे नहीं रहना चाहेगा। सो, क्या crypto india में लीगल है? हाँ, but with some strings attached. अगर आप स्मार्टली उस 30% टैक्स को अवॉइड करने का सोच रहे हो, so platforms like Delta Exchange offer you an alternative, जहां पे आप एक थोड़े कम रेगुलेटेड वे में ट्रेड कर सकते हो, trading USD instead of USDT। लेकिन अगर आपको इस गेम को रियली मास्टर करना है तो मेरे Advanced Crypto Course को जरूर चेकआउट करें। It is helping traders like you and many others navigate through these difficult waters and make some real money on crypto. Now, इस वीडियो में मैंने काफी कुछ कवर करने को ट्राई किया है अबाउट द crypto regulations. अगर आपके कुछ डाउट्स हैं, do make sure you write them in, in the comments. So अगर आपने वीडियो को अभी तक देखा है तो पूरे वीडियो के बीच में एक सीक्रेट कोड आया होगा। उस कोड का यूज करके आप 2 वीक का free elite trading Mentorship access gain कर सकते हो। Thank you so much for watching guys, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।